Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, अगर आपका डॉग कंकर, पत्थर, मिट्टी या साथ में कुछ ऐसे जो डंग वगैरह जो होता है या बेसिकली जिसको हम गोबर बोलते हैं, जब आप बाहर अपने डॉग को घुमाने लेके जाते हो, अगर आपका डॉग उसको खा ले तो उसके पीछे क्या ऐसे रीज़न होते हैं और उसका उपाय क्या होता है। हमारा मेन इंपॉर्टेंट है उसका उपाय यानी उसका सोल्यूशन। तो गाइस, सबसे पहले आपको रीज़न पता होना चाहिए। तो रीज़न नंबर वन ये कहता है कि गाइस, अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस की कमी है तो आपका जो डॉग है ऐसी हरकतें करेगा। तो गाइज, आपके डॉग की बॉडी के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस की कमी क्यों हुई है? बिकॉज आपके डॉग की जो डिवॉर्मिंग है वो एक प्रॉपर वे से, प्रॉपर शेड्यूल से नहीं हुई। तो गाइज मेन रीजन यही थे। तो गाइज अब हम बात करते हैं इसके उपाय की, बिकॉज वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, हम इसको शॉर्ट में खत्म करेंगे। और सबसे पहले हम आपको उपाय के अंदर सबसे पहला जो पॉइंट बताते हैं, आपको अपने डॉग की प्रॉपर डिवॉर्मिंग करनी है और प्रॉपर शेड्यूल से डिवॉर्मिंग करनी है। डिवॉर्मिंग कैसे करोगे? जैसे कि मान लो आपके पास एक डॉग है, आप गाइस टैबलेट यूज़ कीजिए अगर आपका डॉग अडल्ट है तो। गाइस एक टैबलेट आती है इजी पेट के नाम से, इसके अंदर जो साल्ट होता है प्राजिक्वांटल पैमोएट नाम का एक साल्ट होता है, जैसा कि स्क्रीन पे भी आपको फोटोग्राफ नजर आ रही होगी। तो गाइस इसकी डोज रेट क्या रहेगी, आपको वन टैबलेट पर टेन के जी बॉडी वेट के हिसाब से देना है। और साथ में गाइस कुछ टैबलेट्स आती हैं ड्रोंटल प्लस के नाम से, आप ये भी दे सकते हो। इन दोनों प्रोडक्ट्स का बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमारे वेटनरी फील्ड के अंदर हमने देखा है, स्पेशली पेट्स के अंदर। और गाइस ड्रोंटल प्लस की भी सेम ही डोजेज रहेगी, वन टैबलेट पर टेन के जी बॉडी वेट। तो गाइस कई बार क्या होता है, हमें पपीज़ के अंदर ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, आपका जो पपी है कुछ भी चीज़ खा लेता है, मिट्टी वगैरह में मुंह मारता है, मिट्टी को खाने की कोशिश करता है, खाने की कोशिश नहीं, खा भी जाता है। तो गाइस आपको अपने पपीज़ के अंदर एक बैंडी स्टार पप सस्पेंशन आता है, जैसा कि स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा, आपको ये देना है। अगर गाइस आपके पपी का जो बॉडी वेट है वन के जी है तो आप अपने पपी को सेवन से एट ड्रॉप्स कीजिए। अगर बॉडी वेट थोड़ा सा इंक्रीज होता है तो आप ड्रॉप्स को बढ़ा सकते हो, दस से बारह भी कर सकते हो। आगे जो उपाय है गाइस, आपको अपने डॉग को कैल्शियम और फास्फोरस की जो सिरप्स वगैरह आती हैं वो देनी है, लेकिन फास्फोरस के लिए कोई एक पर्टिकुलर सिरप नहीं है, आप कैल्शियम की सिरप दे सकते हो जो फास्फोरस की भी पूर्ति हो जाएगी। तो गाइस कैल्शियम की सिरप के अंदर सबसे पहली आती है कैल्शियमस्ट, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। साथ में एक और सिरप आपको नजर आएगी जो है ओस्टोपेट के नाम से। इन दोनों प्रोडक्ट का काफी अच्छा रिजल्ट है। अगर हम इसकी डोज रेट की बात करें तो गाइस ये आपको डोज रेट जो है बॉडी वेट के हिसाब से देनी है, और बॉडी वेट कितना, जो अगर थ्री के जी आपके डॉग का बॉडी वेट है तो आप वन एम एल दीजिए, ठीक है। देखना थ्री के जी पे वन एम एल आप दे रहे हो, तो ध्यान रखना इन बातों को। और गाइस आपको ये पर डे देनी है, ठीक है, रेगुलरली ही मेंटेन करनी है, डिवॉर्मिंग सिर्फ एक टाइम करनी है। आपको जो, जो Calcium syrup है आपको पर डे देनी है।
साथ में गाइज आपको अपने डॉग की बॉडी के अंदर मल्टीविटामिन्स की पूर्ति करनी है। तो मल्टीविटामिन्स की पूर्ति के लिए तो आप मल्टीविटामिन सिरप वगैरह दोगे तो कौन सी बेस्ट रहेगी? तो गाइज जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है, जिपविड नाम से ये सिरप आती है। बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है वेटनरी फील्ड के अंदर, बेसिकली पेट्स के अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसने दिया है। अगर गाइज हम इसकी डोज रेट की बात करें, अगर आपके डॉग का बॉडी वेट पंद्रह के जी है तो आप पाँच एम एल दे सकते हो, बिकॉज इस सिचुएशन में आपके डॉग की बॉडी के अंदर मल्टीविटामिन की कमी है, आपको मल्टीविटामिन देने पड़ेंगे। आप इसकी डोजेज हाई कर सकते हो, कोई भी साइड इफेक्ट इससे नहीं होने वाला। तो गाइज ये तो थे कुछ उपाय। एक मैं आपको बेसिक एक फिजिकल एक उपाय बताता हूं। तो गाइज अगर क्या होता है, हमारे पपीज की हैबिट होती है कोई भी चीज़ उठा लेते हैं, किसी भी चीज़ के साथ खेलना स्टार्ट कर देते हैं। तो गाइज आप अपने पपीज को या आपका भले ही ग्रोइंग जो पप्स होते हैं वही क्यों ना हो, उनको गाइज आप जो कैल्शियम की जो बोन्स आती है, जो ईजिली चिवेबल होती हैं, जो मिल्क बोन्स होती है, बेसिकली ड्रूल्स कंपनी की आती है, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, आप अपने डॉग को ये दीजिए ताकि आपके डॉग को लगे कि मैं इसके साथ खेलूंगा, मैं ऐसी जो जो गलत चीज़ें होती हैं खाने की ये नहीं उठाऊंगा। और सेकेंडली गाइज कुछ च्यूएबल स्टिक्स होती हैं, आप अपने पपी को, आप अपने डॉग को दे सकते हो ताकि आपका डॉग जो है इस वहम में लगा रहे कि मैं कुछ ना कुछ खा रहा हूं। अगर गाइज जब आपका जो डॉग होता है ना, अगर वो वेला ही ऐसे बैठा होता है तो वो कहीं ना कहीं मुंह मारने की कोशिश करेगा। अगर आप ऐसा देख रहे हो कहीं ना कहीं मुंह मार रहा है तो गाइज इमीडिएटली आपको ये स्टिक्स वगैरह लाके अपने डॉग को दे देनी है। तो गाइज ये कुछ उपाय थे और कुछ बेसिकली जो एक जो सिंपल जो उपाय थे मैंने आपको वो भी बताए। तो गाइस मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपको अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.